नमस्कार, आपका स्वागत है desh-pardesh samvad चैनल में। आज हम बात करेंगे 24x7 news channels के बारे में, जिनके लिए एक रिपोर्ट रॉयटर्स इंस्टीट्यूट ने हाल में ही जारी किया है। बड़ी खबर बड़ी खबर का शोर मचाने वाले और पॉलिटिकल न्यूज़ का ओवरडोज देने वाले भारतीय मीडिया की पोल खुल गई है। रॉयटर्स इंस्टीट्यूट ने अभी हाल में ही अपनी एक रिपोर्ट जारी की है, जिसमें उन्होंने बताया है कि दुनिया भर में डिजिटल मीडिया के साथ साथ 24x7 television समाचार चैनलों के ऊपर लोगों का भरोसा कम हो रहा है। ऐसा भी देखा जा रहा है कि कोरोना महामारी, रूस यूक्रेन संघर्ष और जीवन यापन पर जो संकट आ रहा है विश्व भर की अलग अलग घटनाओं के कारण, उससे जुड़ी हुई समसामयिक खबरों पर भी लोगों की रुचि कम हो गई है और वो इन खबरों से बचने की कोशिश कर रहे हैं। रॉयटर्स इंस्टीट्यूट के रिपोर्ट के अनुसार लोग अक्सर या कभी-कभार समाचारों से बचने की कोशिश करते हैं। ख़ास तौर पर 35 साल से कम उम्र के जो युवा हैं, उनका ये कहना है कि वो समाचारों के कारण उदास हो जाते हैं। युवाओं का जो संबंध है वो न्यूज़ ब्रांड्स के साथ में लगातार कम होता जा रहा है और वो सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी पहुंच खबरों तक बनाने की कोशिश करते हैं। दुनिया भर में ये देखा गया है कि जो युवा लोग हैं उनके लिए न्यूज़ एग्रीगेटर पहली पसंद के रूप में उभर कर सामने आ रहा है, जहाँ पर कि युवा ऐसे वेबसाइट्स, सर्च इंजन और सोशल मीडिया के माध्यम से अलग-अलग जगह छपी खबरों को एक साथ एक जगह पर देख लेते हैं।
रॉयटर्स इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट में ये भी पाया गया है कि बड़ी संख्या में लोग ऐसा मानते हैं कि जो मीडिया हाउसेस हैं वो अनुचित राजनीतिक दबाव के अधीन ही काम करते हैं और केवल एक बहुत छोटा सा वर्ग है जिसका कि ये मानना है कि नहीं, मीडिया जो है अपने प्रोफेशनल एथिक्स का ध्यान रखती हैं और वो समाज के हित को आगे रखकर काम करती हैं। रॉयटर्स इंस्टीट्यूट की डिजिटल न्यूज़ रिपोर्ट 2022 के अनुसार Bharat में आकाशवाणी और दूरदर्शन जैसे लोक प्रसारकों के बारे में लोगों के जो विश्वास है वो एक अच्छे स्तर पर बना हुआ है। रॉयटर्स इंस्टीट्यूट ने दुनिया भर के 46 बाज़ारों में लगभग 93,000 ऐसे लोगों के साथ में ये सर्वेक्षण किया था जो कि ऑनलाइन समाचार देखते हैं या सुनते हैं। सोशल मीडिया के हालिया उदय के साथ ही मीडिया की अवधारणा एकदम बदल गई है और ख़बरों के प्रवाह पर किसी का कोई नियंत्रण नहीं रह गया है। हाँ, नॉर्थ कोरिया और चीन जैसे अथॉरिटेरियन स्टेट्स इसके एक अपवाद हो सकते हैं। ये रियल टाइम न्यूज़ का दौर है। इंटरनेट न्यूज़ के ज़माने में व्यक्तिगत और सार्वजनिक खबरों के बीच का भेद मिट सा गया लगता है। अब Fake News को प्रसारित होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। अमेरिका में 2016 में हुए राष्ट्रपति पद के चुनाव के दौरान Fake News की चर्चा पूरी दुनिया में बड़े ज़ोर शोर से सुनी गई थी। वहाँ ऐसा देखा गया था कि वोटर्स को प्रभावित करने के लिए Fake News का इस्तेमाल हुआ था। उसके बाद में 2019 में Bharat में हुए लोकसभा चुनाव के दौरान भी ये चर्चा के केंद्र बिंदु में रहा था। ऐसा पक्षपातपूर्ण कवरेज पहले कभी नहीं देखा गया है। अमेरिका में भी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया खुल्लम खुल्ला दो खेमों में बट गए हैं। वहाँ जब भी राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव होता है तो मीडिया की खेमेबाजी पूरी दुनिया देखती है।
मेन स्ट्रीम मीडिया से प्रोफेशनल एथिक्स एकदम ख़त्म सा हो गया है। आज समाचार लगातार विचारों के साथ जोड़कर ही पेश किए जा रहे हैं। परिणाम स्वरूप लोगों को ऐसा लगने लगा है कि न तो समाचार पत्र और न ही 24x7 चलने वाले खबरिया चैनल उनको निष्पक्ष समाचार देते हैं। पक्षपातपूर्ण समाचारों का प्रस्तुतिकरण और कार्यक्रमों के एजेंडा आधारित कवरेज ने मीडिया की प्रामाणिकता और विश्वसनीयता पर एक सवालिया निशान तो खड़ा कर ही दिया है। एक स्वतंत्र, बंधन मुक्त और निडर प्रेस किसी भी लोकतंत्र के लिए बेहद ज़रूरी है, ये आप और हम अच्छी तरीके से समझते हैं। अब ये वक्त है कि स्पष्ट और वस्तुनिष्ठ रिपोर्टिंग मीडिया के द्वारा की जानी चाहिए। समाचारों और विचारों के बीच की लक्ष्मण रेखा को मीडिया को पहचानना ही होगा और उसका सम्मान करना ही होगा। मीडिया के नैतिक मापदंडों में आई गिरावट एक वैश्विक चिंता है और भारतीय मीडिया की प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी हुई है। देश में निजी खबरिया चैनलों के आने के बाद मीडिया हाउसेस के द्वारा अपने दर्शकों और पाठकों को अपने साथ जोड़े रखने के लिए अपनाई जा रही Clickbait टैक्टिस ने जर्नलिस्टिक प्रोफेशनल एथिक्स की सारी सीमाएं लांघ दी हैं। आपने न्यूज़ चैनल्स में आयोजित बहसों को कई बार देखा होगा। इनमें कैसी भाषा का प्रयोग होता है, कैसे एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण किया जाता है और जो विषय के विशेषज्ञ आते हैं उनकी कैसी पक्षपातपूर्ण विवेचना होती है। इन सब से मुझे लगता है कि आपका भी मन ज़रूर उचाट हुआ होगा। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया की राजनीतिक विचारधारा और व्यापारिक घरानों से उनका जुड़ाव उनके कार्यक्रमों में एकदम स्पष्ट नज़र आता है। आपके घर में भी जो समाचार पत्र आता है वो सिर्फ दिखावे के लिए है। पहले की तरह अब हम उसको पढ़ते नहीं हैं, सिर्फ पन्ना पलट करके रख देते हैं। Clickbait जर्नलिज्म की एक बानगी मैं आपको हाल में ही संपन्न हुए राज्यसभा चुनाव के परिणाम के बारे में बताता हूँ। एक पराजित उम्मीदवार के लिए ऑनलाइन एक मीडिया हाउस ने सुबह सवेरे यह शीर्षक लगाया था कि फलाने फलाने की रणनीति के सामने फलाने फलाने ढेर हो गए। फिर करीब 1 या 1.5 घंटे के बाद में उन्होंने ढेर को हटा दिया और उसको उन्होंने पस्त के साथ में वो शब्द रिप्लेस कर दिया था। हमने और आपने ढेर शब्द का प्रयोग जो हमारे सुरक्षा बल हैं उनके साथ में जब आतंकवादियों या घुसपैठियों की कोई मुठभेड़ होती है तो उस संबंध में सुना है। राजनीतिक दंगल में अपने विरोधियों के लिए ढेर शब्द का प्रयोग, और वो भी एक राजनीतिक दल ने नहीं किया, एक मीडिया हाउस ने किया। आप इसे कहाँ तक उचित ठहराएंगे? आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, लोगों के साथ साझा कीजिए और हाँ, मेरे साथ जुड़े रहिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।